Hello friends, Beenam's Official में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं काजू और मखाने की शाही सब्ज़ी। इसको बनाने के लिए हम तीन चीज़ें यूज़ करेंगे, काजू, Makhana और मटर। ये सब्ज़ियाँ हम अक्सर शादियों में ही खाते हैं या बाहर रेस्टोरेंट से मंगाते हैं। आज हम आपको इसको घर पे बनाना बताएंगे। इसको बनाने के लिए एक चम्मच घी पहले पैन में ऐड करेंगे और ग्रेवी का मसाला तैयार कर लेंगे। तो उसके लिए रफली चॉप्ड प्याज यूज़ करेंगे, पहले डालेंगे टमाटर। ग्रेवी को गाढ़ी करने के लिए इसमें कुछ काजू भी ऐड करेंगे और सबको हल्का सा भून लेंगे एक दो सेकंड तक। फिर इसमें इस थोड़े से पानी ऐड करके इसको कुक कर लेंगे। काजू भी डाल दिए हैं, इन सबको आपस में मिला लेंगे। फिर एक से डेढ़ कप पानी डालेंगे इसमें। पानी डालने के बाद इसमें लिड मिर्ची भी डाल लेंगे इसी में, इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है। पानी भी ऐड हो गया है और मसाले को पकने के लिए दो मिनट तक लीड लगा के इसको रख देंगे कि मुलायम हो जाए, थोड़ा टमाटर और प्याज कुक भी हो जाए। इसको हम लिड लगाने के बाद अब हम इधर मटर को फ्रोजन मटर यूज़ किए हैं तो उसको गर्म पानी में डाल देंगे और यहाँ पे हम काजू और मखाने को रोस्ट कर लेंगे। पहले काजू को एक चम्मच घी डाल के रोस्ट करेंगे, उसी में Makhana भी ऐड कर लेंगे। Makhana हमारा वैसे भी खाना बहुत हेल्दी होता है, पर ऐसे अगर बच्चे नहीं खाते हैं तो इस सब्ज़ी के साथ वो उनका मखाने का न्यूट्रिशंस भी उनको मिलेगा, काजू भी मिलेगा साथ में। काजू के वजह से सब्ज़ी की फ्लेवर बहुत अच्छी आती है। काजू हल्का भुन चुका है, अब इसमें तेल Makhana भी ऐड करेंगे और उसको भी इसी के साथ भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक ये थोड़े कुरकुरे हो जाएं। अच्छे से भुनने के लिए हमको धीमी आंच पे ही इनको भूनना होगा। फ्लेम हमेशा हम इसकी धीमी रखेंगे, नहीं तो ऊपर से काले पड़ जाएंगे और अंदर कुरकुरा नहीं होगा। धीमी आंच पे इसको भून लेंगे पूरा अच्छे से। हमारा काजू और Makhana दोनों भुन गया है।
अब हम इधर मसाले को बैटर बना लेंगे, जो प्याज और टमाटर काजू भून लिए थे, उसका बैटर पेस्ट बना लिए हैं। देखिए कितना अच्छा बैट, पेस्ट बन के तैयार हो गया है। अब घी इधर गरम करेंगे। घी में आधा चम्मच जीरा ऐड करेंगे, दो तेज पत्ता, खड़े गरम मसाले, थोड़ी सी हरी मिर्च, दो और सारा पेस्ट जो हम बना के रखे थे उसको ऐड करेंगे। फिर इसमें पेस्ट में ही सारे मसाले डाल देंगे। लाल मिर्च, धनिया पाउडर, Haldi Powder, गर, Haldi Powder, Garam Masala, सबको मिक्स करके थोड़ी देर तक भूनेंगे। भुनने के बाद इसमें मटर भी डाल लिए हैं और उसको भी थोड़ा सा भून के और थोड़ा पानी ऐड करेंगे इसके बाद इसमें। मटर मसाले के साथ भुन रहा है तो अच्छे से मटर थोड़ा हमारा टाइट था तो उसको हम कुक करने के लिए पहले ही ऐड कर लिए हैं कि मसाला और मटर दोनों साथ में भुन जाएगा। इस ऊपर से पानी ऐड कर लेंगे। दो, एक से डेढ़ कप बहुत पतली ग्रेवी इसकी नहीं अच्छी लगती है। हमेशा शाही सब्जियों की ग्रेवी क्रीमी ही अच्छी लगती है, इसलिए इसको हम गाढ़ी ही ग्रेवी तैयार करेंगे। अब थोड़ी देर के लिए इसको लेट लगा के पका लेंगे। देखिए कितनी गाढ़ी ग्रेवी बन के तैयार हुई है। मटर को पहले ऐड किए थे क्योंकि वो कुक भी करना था उसको, और मखाना और काजू तो ऑलरेडी रोस्टेड है, उसको कुक नहीं करना है। मखाना जल्दी ही सॉफ्ट हो जाता है तो इसलिए उसको बाद में डालेंगे। इसको डालने के बाद दो मिनट तक हम इसको चला के मिला लेंगे अच्छे से, और उसी दो मिनट में ये अच्छे से अपना ग्रेवी को वो कर लेगा, सोक कर लेगा और थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाएगा। बहुत ज़्यादा पहले डाल देने से मखाने हमारे पूरे गल के वो पेस्ट बन जाएँगे, इसीलिए हम इसको बाद में डालते हैं और अच्छे से मिला लेते हैं। डालने के बाद कि ग्रेवी का फ्लेवर उसके अंदर आ जाए मखाना और काजू के अंदर।
आप भी इस तरह से सब्ज़ी ज़रूर बनाइएगा, अपने घर पे ट्राई कीजिएगा। फिर आपको बाहर से मंगाने की ज़रूरत नहीं होगी रेस्टोरेंट से। उसको धनिया से हम गार्निश कर लिए। धनिया का फ्लेवर सब्ज़ी में बहुत अच्छा आता है। थोड़ा सा इस पर हम घर पे बनी हुई मलाई भी यूज़ करेंगे। हम घर पे बना के रख लिए थे मलाई का, फेंट लिए थे उसको। इसमें दो चम्मच मलाई भी ऐड किए हैं। इसको आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं, अगर हो तो डालिए तो हमारी ग्रेवी बहुत क्रीमी बन के तैयार होती है। पर हम यही कोशिश करते हैं कि जो सा, सामान हमारे पास घर में अवेलेबल है उसी से आप अपनी रेसिपी को ट्राई करें। बहुत ज़्यादा बाहर से मंगाने की आपको ज़रूरत ना हो। देखिए कितनी अच्छी ग्रेवी और सब्ज़ी मेरी बन के तैयार हुई है। इसको आप घर पे ज़रूर बनाइएगा और हमें कमेंट में बताइएगा कि आपकी सब्ज़ी कैसी बनी। अगर हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लोगों में शेयर भी कीजिएगा। देखिए हमारी सब्ज़ी बिल्कुल सर्व हो चुकी है। देखिए कितनी गाढ़ी ग्रेवी बनी है। ऊपर से आपको पसंद हो तो एक चम्मच घी भी ऐड कर सकते हैं।